प्यारे बच्चों इंगलिस वाले महें सरकी क्लास में आपका वेलकम है बोर्ट क्लास के इस डेंट चाहिवो 12 क्लास में है 10 क्लास में पढ़ाई के प्रती सीरियस है 95 प्लस लाना चाहते हैं उनके बीच में एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो हमेशा चर्चा में रहता है यार 8 गंटे रोजाना पड़ू 6 गंटे रोजाना पड़ू 3 गंटे रोजाना पड़ू अमित जिसने 25 साल टॉप किया था मैंने उससे गहराई से बात की थी उसने का था मैं 7.5 गंटे पड़ा था रोजाना कमेंट करते हो सर्कितने घंटे पड़ू एगजेक्ट बता दो तो चलो आज के वीडियो में एगजेक्ट बताएंगे कि आप 8 गंटे पड़े 6 गंटे पड़े 3 गंटे पड़े और क्या सच में घंटे मैटर करते है एक बात बताओ गंटे कभी मैटर करते ही नहीं जिनके लिए आप मरे जा रहे हो एगजेक्ट संक्या डूढ़ने में लगे होए हो आधा साल निकल गया अभी तो गंटों के पीछे पड़े हो अरे यार मैन मुद्दे की बात ये है जो मैंने शुरू में लिख दी इसके अलाबा एक बातोर्त है कि वीडियो छोड़कर भाग जाओ ठीक है क्या चीज मैंटर करती है क्या मैंटर करती है तो What decides your marks क्या चीज है जो आपके marks को निर्धारेत करती है आपके नम्मर किस चीज से आता है घंटों से कोई फरक नहीं पड़ता तो वो तीन चीज़े है 70% मुद्दे की बात बता रहा हूं डैरेक्टी रिविजन्स आपके कितने रिविजन होए क्या आपके रिविजन परियाप्त हो गए क्या आपको content याद है at least 4 कम से कम 4 रिविजन तो होने चाहिए अब यह 4 रिविजन जितने टाइम में हो जाए आप 2 गंटे रोजाना पड़ो आप 8 गंटे पड़ो आप 6 गंटे पड़ो दुरुस्त चाहिए अगर आपके कम से कम 4 रिविजन हो गए तो बहुत समभाबना है कि आप 95 प्लस क्रॉस कर जाओगे आपके दिमाग में चीज़े हैं और दूसरी HOLES matter करती है जो एको टॉप बनाती है वह है कि वह और को present कैसे कर रहा है आप फ्रिजन टेसन क्या होता है यह present में जसन है कि में धिमाग में आपके कमेंट से एक आय। आइडिया कि है इस वीडियो बनाए जाए कि बच्छे परेसान है कि कितने गंटे सब to be अब इस यह इस बात का presentation है मैं ऐसे खाली बोड रखके भी आ सकता था लेकि जब यह चीज आपके सामने आई तो आपके दिमाग में चीज फरक पड़ा रहे च्छा आठ गंटे च्छे घंटे अवर्श लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है तो चीज आपके दिमाग में चली गई इसे बोलते हैं presentation answer वही है ऑर आप कैसे उसको लिखते हो और आप मूल मंत्र क्या है आपके number is आपके number की से डिसाइड करते हैं कि आपके number इस चीज करते हैं कि आपने answer को कितना सुन्दर लिख Dies लिए कितना इजी वे मैं लिख दिया सार गर्वित लिख दिया कि उसने जल्दी से पढ़ लिया आपको नमबर दे दिये मतलब मैं अक्सार हर वीडियो में यही तो बात कहता हूं कि प्रजेंटेशन कुछ नहीं होता प्रजेंटेशन का इसे सजाना नहीं होता कि आप ऐसे ग गर्वित लिखो जो चाहिए वो लिखो आप तो इतना पढ़के गए हो लेकिन उसने पूछा इतना सा तो इतना ही लिखो क्योंकि कॉपी चे करने में जोर पढ़ता है और जो लिखा उसको साफ साफ लिख दो कि जल्दी से पढ़ ले और पूरे नमबर दे दे इस बात में डिपेंड करता है टीचर को कभी भी जैसे कि कोई बचा 100 परसंट भी ले आया और क्लास में बहुत होसियार है उसका नाम है पूरे एरिया में नाम है उसकी कॉपी भी जाएगी ना तो ध्यानक ना कोई पहचान के साथ नहीं जाती कि यह तोप सिंग है यह हवा सिंग है यह सार गर्वित वर्ड सीमा में रह करके अच्छी हेंडाइटिंग में लिख दो यह अच्छा प्रिजेंटेशन है अब तुम इसमें अकल एक्स्टा और लगाते हो तो नंबर कटवा लेते हो उसके सामने हुश्यार मत बनो तो अच्छा आप आंसवर तक पहुंचोंगे कैसे में चीज तो कंटेंट है वो है कि 70% रिविजन काम करता है 20% आंसर प्रेजेंटेशन दो बचे सेम सेम याद है कंटेंट दोनों को आंसर याद है लेकिन एक ने चाला की दिखा दी पूछा इतना सा इतना बड़ा लिख दिया टीचर हो गया है इरिटेट नंबर उड़ा द देखो हाँ साइन्स वगरा में जहां पर जैसे अपने मैं तो इंग्लिस पढ़ाता हूं अब इससे नोटिस है उसका डाइग्राम अच्छे से बनाओ बॉक्स वगरा जो जहां से स्टार्ट कैसे होगी फिनिस कैसे होगी मैं बोड़ी क्या है वह अच्छे से होने चीए उन टांडव कर रखा है यहां लेक्ट दिया चोटा लग दिया बड़ा लेक्ट कर दिया तो कॉपी को बिगाड दिया अब उसका मूड पहले से बिगड़ा है वह आपके गास गर जाएगी आपके नंबर उडा देगा हो सकता है ऐसा भी होता है मैंने देखा है बहुत सारी ची पसंद आगई अच्छी लग गई उसके दिमाब में बह्म हो गया ब्रह्म हो गया कि आप टॉपर हो आप तोप सिंग हो और वो तोप सिंग की मानशक्ता सुने सारी कौपी चैक कर दी ऐसा भी हो जाता है लेकिन बहुत कम चांसेज में आप इस चांस को अपने पर मत ले ले ला ति मेरी जब कौपी आएगी उसका मूट अच्छा हो जाएगा में एक चीज देखेगा मेरे सो नमर आ जाएंगे ऐसा नहीं होता ऐसा सिर्फ 5% केसेज में ही होता है 95% केसेज में आपका कंटेंट आपका आंसवर आपक सब्दम उत्तर है टाइम कितने घंटे पड़े क्या मैंटर करता है नो मैंटर कोई मैंटर नहीं करता आपको कंटेंट दिमाग में पूरा है उसके लिए आप कोई बच्चा दो दो घंटे पड़के कर लेता है कोई आठ आठ नहीं कर पाता है वह अलग मैंटर है लेकिन ती यह दिमाग का मैकेनिसम है कि चीजे ताज ताज याद रहती यह है बासी पुरानी चीजों को भूल जाते है छो यह मने वाद फीर से कहलने करनों कना न्यूंत सकते हैं फिर दो मेंने बार को देखना कि फिर लिखोनक स्वेम क्रोम पर लेकिन फिर विरेंगे आद हैं अगर long time के लिए हमेशा के लिए याद रखना चाहते हैं तो चार-पास रिविजन करने पड़ेंगे तो अब यह time matter नहीं करता है वो चीज़ आप कितने समय में करते हो अगला point है irregularity यानि कि नियम मित्ता आप रोजाना पढ़ रहे हो नहीं पढ़ रहे हो a little matter a little matter थोड़ा matter करती है एक बात पता हूँ बहुत से लोग time table बनाते है चाप चाप में बट मेरी नजर में अकसर कहता हूँ time table एक ऐसी से जो कभी follow होता है नहीं जरूर टूटेगा क्योंकि दिन कभी एक जैसे नहीं होते है ना सब दिन होतना एक समाना हो सकता है बीच में आपके घर में कोई आकस्मिक काम पढ़ जाए आप घूमने जा रहे हो या आपकी family में कुछ और सदन कुछ बेकार हो जाए कुछ अच्छा हो जाए कौछ अच्छा इवेंट हो जाए कोई birthday है अच्छा कोई साधी आगी तो टूटेगा तो यह थोड़ा हां ऐसा भी नहीं है कि अब इसको बिल्कुल एक दम से बिल्कुल पंक्ट्वल नहीं हो ना थोड़ी अच्छी बात है हाँ दो-तीन दिन के लिए मिस हो जाओ मिस तो क्या मला आप नहीं कर पाए उसको आगे जाके कवर कर लो अरे चार-फांच रिविजन कर रहे हैं तुम उनको दिन में ददस घंटा करके कर लो फिर कभी एक गंटा करके कर तुम्हारा काम है इसको कर लो करना जरूर है मैं थेन बात तुमने पहले लिख दी वरट मैंट मैंकर करती है सफट्वर स्टेड़ी स्ट्रेड़ी इस पreteर मेने बहुत सारय लेक्च आरे चक्शर के बनाई है कि जो बचचा फुल टीचर पर आसृत है उसका तुक का लग सकता है वो रट्टू है लेकिन जो बचशा cm-bैर सार गर्वित लिखने की कला जानता है ब्रमात मानना हो सकता है कि आपका टीचर अभी नया नया आया हो उसको ज्यादा पढ़ाने का अनभव ना हो उसमें बड़ बड़ आनस्वार लिखा दिये हो हैं लेकिन महापेची यह सौट एंड स्वीट बड़ लिमिट फिक्स जो खुद की अवियरनेस लाओ टॉपर से बात करो है ना पिछले साल के पेपर देखो कि मैटर तो इतना सारा है कि पूछा कैसे जाता है किस चेप्टर में से आरे विद्या समावन होती है बड़े कैसे आते चोटे कैसे आते इस तरह की बात है तो यह सेलफ स्टेडी में आती ह एक हमेसा रिटन लिख के मेनद किया करो अवर्स कितने फिर भी लास्ट में भी कहीं सर बताई जा बताई दो यार तो तो तीन से चार अवर भी एनफ है अगर आप अपने काम अपने बस में रखते हो तो क्योंकि एक बात बता हूं अक्सर कहता हूं अभी आप माना कि 12th क्ल की यू offer में उखा कर देख हो एक हो तो और तो शुमा की में स्योगर्ली व कリically है की चल रही है कि वह एक बताई तुम असी शुर्षी ऑखता है तो अब तो अपनी उस स्लेबस के लिए ज्या है अरे क्या यार कितना स्लेवस है क्या 6 गंटे जरूरत है आठ वी क्लास छोट छोटी बुक्स है छोट छोट चैप्टरे तो ऐसे याद हो जाते अब तुम्हारे फ्रिक्वेंसी बढ़ गई तो तुम्हें छोटा सा लग रहा है उसी तरह से तुम्हारा स्लेवस अगर कोई मुझे से पूचे मुझे छोटा सा लग रहा है अब दिखो अब मुझे मेर तुम्हें अंतर क्या है एक तो अनभव का है एक्स्प्रियेंस का मैं बहुत साल से बढ़ रहा हूँ लेकर आप इस गैप को कम कर सकते हो इसको पाट सकते हो इसको हलका कर सकते हो पता है कैसे कुछ उट पटांग करो टीचर से पहले कभी कभी चैप्टर को खुद पढ़के देख लिया करो टीचर वाली नजर आ जाएगी टीचर वाली समझे जाएगी आप दिमाग को रटने में इतने गंटे लगा रहे हो उसकी बजाए वह तो लगाने कुस तो रटना पड़ता है लेकिन कुछ गंटे इस दिमाग को तेज करने में लगा और तेज जब होगा जब कुछ उठ पटांग कीजे करोगे कभी-कभी टीचर तो पढ़ रहा है जैसे कि कल पढ़ायागा चौथा चैप्टर चौथा आज आप घर पे पढ़ रहे हो उदार टीचर पढ़ रहे हो तुम भी टीचर के वालो फिर वह चीज आ जाती है दिमाग में कि यह चीज किस तरह से होती है तो मेरा कहने का मतलब है तीन-चार गंटे एन अफ है उसके लिए अब पहले दिमाग को तेज कर लो टीचर वाली समझ लिया और तीन-चार गंटे भी बहुत है दो गंटे बहुत है बहुत बड़ा सिलेवस नहीं है आपको लगता ही ऐसा है एक बरत पर चीज कबर हो लगती है लास्ट के रिविज से चार रिविजन तो देने फिर आपका काम हो जाएगा ठीक है तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अपने कुश्चन का आंसर मिल गया होगा इस बात पर ज्यादा टाइम वेस्ट मत करो कि कितने घंटे मैटर करते घंटे कभी मैटर नहीं करते आपके आंसर जो आपने लि